अंतिम ईश्वरीय पुस्तक क़ुरआन के चैप्टर नंबर फोर के सेंटेंस नंबर 51 में बताया गया, क्या तुमने नहीं देखे ऐसे लोग जिनको अपौरुषेय ग्रंथ भाग्य से मिले थे? ये लोग दो प्रकार के हैं, एक वे जिनको क़ुरआन से पहले की आसमानी किताबें मिली, दूसरे वे जिनको क़ुरआन मिला। इन दोनों के बारे में बताया गया, किताब पाने के बाद भी वे अंधविश्वास करते हैं और अल्लाह के अलावा या अल्लाह के साथ दूसरों में भी ईमान रखते हैं। क़ुरआन से पहले की किताबें रखने वाले और क़ुरआन रखने वाले दोनों लोगों में ऐसे लोग मौजूद हैं। इनके बारे में आगे बताया गया, और जिन लोगों ने जानने और समझने के बाद इनकार किया उनके बारे में ये किताब रखने वाले लोग कहते हैं कि ईमान के रास्ते पर चलने वाले लोगों से बेहतर तो ईमान का इनकार करने वाले हैं। यानी जिनके घरों में किताब मौजूद है लेकिन वे ना उसे समझते हैं ना उस पर अमल करते हैं, और जब कोई किताब समझकर उसके अनुसार जीवन व्यतीत करने की कोशिश करता है तो किताबी लोग इनका मजाक उड़ाते हैं। अगर आप क़ुरआन अपनी भाषा में समझकर पढ़ें और उस पर अमल भी करने लगें तो बहुत जल्द इस आयत का मतलब आपकी आंखों के सामने प्रैक्टिकल के रूप में आ जाता है। जब किताब सरों के ऊपर रखने वाले लोग आपको उन लोगों से बदतर घोषित कर देंगे जिन्हें खुद किताबी लोग काफिर समझते हैं।